कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति के कई प्रयास के बाद धन से जुरी समस्याएं बनी रहती हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है और आपके पास पैसा नहीं रुपता, धन जमा करने में मुश्किले आती हैं। तो आज की दिन हम आपको कुछ ऐसे उपायों के बारे में जानकारी देंगे जिनको आज माने से आपके जीवन की सभी आर्थिक समस्याएं दूर हो सकती हैं। लाल फूल अर्पित करें। सुभा के समय आपको घर की पूजास्थल में माता लक्ष्मी की तस्वीर के सामने लाल पुष्प अर्पित करना चाहिए। साथ ही दूद से बनी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस उपाय को करने से धन से जुड़ी आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। और आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं रहती। हनुमान जी को चढ़ाएं पीपल का पत्ता। आप पीपल के पत्ते पर राम लिखें और उसे किसी भी हनुमान मंदिर में रख कर आ जाएं। ऐसा करने से धन लाग की योग बनते हैं। तीपल के पत्ते पर मिठाई भी जरूर रखें। कहा जाता है कि इस उपाय को करने से व्यक्ति को अचानक से धन की प्राप्ति हो सकती है। और हाँ इस बात का विशेश ध्यान रखें कि जिस पत्ते पर आपने राम का नाम लिखा है। उसको हनुमान जी के चरणों में बिलकुल भी न रखें। काली मिर्च से धन प्राप्ति के उपाय। धन से जुड़ी परिशानिया अगर आपके जीवन में लगातार चलती रहती हैं। तो आप काली मिर्च के पाँच डाने लेकर उन्हें अपने सिर पर वारना चाहिए। और उसके बाद इन दानों में से चार दानों को čारों दिशाओं में फेक देना चाहिए। पाँच में दाने को आकाश की ओर आपको उच्छालना चाहिए। और हाँ ये दाने फेकने के बाद उस दिशा में पलट कर पिल्कुल न देखें। ऐसा माना जाता है कि इस उपाय को करने से धन से जुड़ी बड़ी से बड़ी परशानी भी दूर हो सकती है। ये उपाय आपके संचिध्धन में भी व्रिद्धी करने वाला माना जाता है। कनक धर श्तरोथ का करने पाट अगर आपका सपना धन्वान बनने का है, तो आपको कनक धर श्तरोथ का पाट करना चाहिए। इस स्त्रोत का पाठ करने से आपको धनलाब मिलता है। आप कनकधारा स्त्रोत का पाठ प्रत्दिन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप रोज इसका पाठ करने में समर्थ नहीं हैं, तो आपको कम से कम शुक्रवार के दिन कनकधारा का पाठ अवश्य करना चाहिए। मानिता है कि अगर आप श्रद्धा पूर्वक इसका पाठ करते हैं तो आपके धन से जुड़ी सभी परिशानिया दूर हो जाती हैं मालक्षमी आप सभी पर अपनी घृपात्रिष्टी बनाय रखें ऐसी हमारी कामना है